नमस्कार, एक बार फिर से आपका स्वागत है chamatkari totke चैनल पर। दोस्तों, करोड़ों का कर्ज भी होगा माफ, बस मंदिर में चढ़ाएं ये एक चीज। कर्ज की समस्या से आजकल हर व्यक्ति जूझ रहा है, क्योंकि कई बार हालात ऐसे हो जाते हैं कि व्यक्ति को कर्ज लेना ही पड़ता है और कर्ज लेते वक्त हर व्यक्ति को ऐसा ही लगता है कि वह कर्ज को चुका देगा, लेकिन जब व्यक्ति समय अनुसार अपने कर्ज को नहीं चुका पाता और कर्ज बढ़ता ही चला जाता है तो ये सबसे बड़ी समस्या बनकर सामने आती है। कर्ज में डूबा हुआ व्यक्ति सदैव चिंता में रहता है, उसका पूरा परिवार कष्टों का सामना करता है। कर्ज की वजह से मानहानि, पैसों की तंगी और पारिवारिक कलेश होते हैं। लेकिन कर्ज कितना भी बड़ा भी क्यों ना हो, वह जल्दी उतर जाएगा अगर आप हमारे द्वारा बताए गए उपायों को श्रद्धा के साथ करते हैं। तो वीडियो को अंत तक देखें और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लें। दोस्तों, स्कंद पुराण के अनुसार समुद्र मंथन के समय पहली बार पान के पत्ते का उपयोग किया गया था। तभी से लेकर अभी तक हर शुभ कार्य में पान इस्तेमाल होता है। पूजा पाठ से लेकर किसी भी शुभ कार्य में पान के पत्ते को जरूर शामिल किया जाता है। अगर आप कर्ज में पूरी तरह से डूब चुके हैं तो पान के पत्ते का उपाय करने के लिए एक साबुत साफ सुथरे पत्ते का डंठल निकालकर उस पर दो लौंग और एक इलायची रखें। अब इस पत्ते को मोड़कर पान का बीड़ा बना ले। फिर मंगलवार की शाम के समय स्नान आदि करके स्वच्छ वस्त्र धारण कर हनुमान जी के मंदिर में जाएं। उन्हें ये पान का बीड़ा अर्पित करें। तीन महीने तक लगातार हर मंगलवार को ये प्रयोग करें। किसी मंगलवार को अगर आप खुद नहीं जा पाते हैं तो आपके बदले में कोई और भी इसे कर सकता है। इस दिन तामसिक पदार्थों का सेवन ना करें और सात्विकता बनाए रखें। जल्दी कर्ज चुकने के रास्ते बनते नजर आएंगे। दूसरे उपाय के लिए भी आपको पान के पांच पत्ते लेने हैं, उन्हें अच्छे से साफ कर लेना है और उन पर शहद से श्री राम लिखना है। इन पत्तों को मंगलवार, गुरुवार या शनिवार को हनुमान मंदिर जाकर हनुमान जी को चढ़ा देना है। कुछ ही समय में आपको loan se mukti मिल जाएगी। तीसरे उपाय के लिए आपको एक साबुत पान का पत्ता लेना है, उसकी डंठल तोड़ लीजिए। अब उस पान की उल्टी तरफ दो लौंग रख दीजिए। यह करने के बाद उस पान के पत्ते को बहते हुए पानी या किसी नदी में प्रवाहित कर दीजिए और ऐसा करते समय अपनी मनोकामना कहें कि आपको कर्ज से जल्द मुक्ति मिल जाए। ऐसा करने के बाद बिना पीछे मुड़े अपने घर वापस चले आए। इस उपाय को महीने में एक बार करने से ही लाभ मिलने लगेगा और अगर एक बार में लाभ नहीं मिल रहा है तो ये उपाय आप दोबारा भी कर सकते हैं। आखिरी उपाय में आपको एक सूखा नारियल लेना है, जिसे गोला भी कहते हैं। ध्यान रखें कि वो कहीं से भी टूटा या कटा नहीं हो। अब शनिवार के दिन सुबह भोर बेला में गोले को ऊपर से काटिए और उसमें पूरी तरह से चीनी भर दीजिए और कटे हुए गोले के हिस्से को ऊपर रख दीजिए। अब आसपास मौजूद किसी भी पीपल के पेड़ के पास जाइए। अब वहाँ थोड़ा सा गड्ढा करके नारियल को उसमें रखकर ऊपर से मिट्टी डाल दें। प्रार्थना कीजिए कि आपका कर्ज जल्द ही खत्म हो जाए। अब बिना पीछे मुड़े हुए वापस चले आए और एक बात का ध्यान रखें कि इस दौरान ना तो कोई आपको टोके और ना ही आप किसी से इस बारे में बात करें। ये उपाय आपको लगातार तीन शनिवार तक करना है। अगर आप ना कर पाए तो घर का कोई भी सदस्य इस उपाय को कर सकता है। इस उपाय को करने से आपको कर्ज मिटाने के लिए नई राह मिल जाएगी। दोस्तों, इन उपायों के अलावा आप रोज नियमित रूप से rin mochan mangal stotra का पाठ कीजिए या कनक धारा स्त्रोत का पाठ कीजिए। इससे कर्ज की समस्या आपको परेशान नहीं करेगी। ज्योतिष शास्त्र में कहा जाता है कि शनिवार या मंगलवार को लिया हुआ कर्ज कभी भी समाप्त नहीं होता है। इस दिन ना तो कर्ज के लिए आवेदन करें और ना ही कर्ज के कागजात पर हस्तक्षेप करें। कोशिश करें कि कर्ज लेना ही है तो सोमवार, बुधवार या शुक्रवार के दिन ही ले। इन दिनों पर लिया हुआ कर्ज बहुत ही जल्दी उतर जाता है और कर्ज को चुकाने में बड़ी दिक्कत भी नहीं आती है। तो दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। धन्यवाद।